Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द एम्बिशन के इस सेशन में। तो यहाँ पर हम करें हिमाचल वंडरलैंड एमसीक्यूज की सीरीज, जिसका पार्ट 69 हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ये पार्ट 69 है। इससे पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन ज़रूर विजिट कीजिएगा, वहाँ पर आपको सभी 68 पार्ट, जिसमें हमने प्रत्येक वीडियो में जो है 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की जितने भी वेरियस पोस्ट्स थी उनके रिगार्डिंग एग्जाम डेट्स आ चुकी हैं, तो उन सभी की प्रिपरेशन के लिए आ, ये क्वेश्चन जो है काफ़ी बेनिफिशियल आपके लिए रहेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड किए गए। हिमाचल प्रदेश आपका कंप्लीट यहाँ पर कवर हो जाएगा। आप एज अ रिवीजन इन वीडियोस को देख सकते हो। तो आप इस सीरीज़ को कंप्लीट ज़रूर देखें और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन। 20 क्वेश्चन हमारे टोटल रहेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, प्रसिद्ध चूड़ चांदनी चोटी निम्न में से किस खंड में स्थित है? अब चूड़ चांदनी के बारे में हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। तो चूड़ चांदनी जो है आपकी मेनली सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, सिरमौर और शिमला के बाउंड्री में पड़ती है ये चूड़ चांदनी जो चोटी है। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे इस प्रकार से पूछा गया कि चूड़ चांदनी चांदनी जो है निम्नलिखित में से किस खंड में स्थित है। खंड आपको यहाँ पर दिए गए हैं गिरिपार खंड, गिरी आर खंड, क्यारदा दून खंड या इनमें से कोई नहीं। अब इन खंडों के बारे में मैं आपको पहले बता देता हूँ कि जो जिला सिरमौर है, जिला सिरमौर को भौगोलिक दृष्टि से जो है तीन खंडों में विभाजित किया जा सकता है। और ये कौन कौन से हैं? ये यही है आपके गिरिपार, जिसे ट्रांसगिरी, गिरी आर यानी जो सिसगिरी, और साथ ही में क्यारदा दून जिसे दून घाटी भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से जो है तीन खंडों में विभाजित किया जा सकता है सिरमौर जिले को। तो इसी क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी गिरिपार खंड में। जो गिरिपार खंड है इसकी जो ऊंची चोटियां हैं, प्रसिद्ध प्रमुख चोटियां हैं, इनमें से एक चूड़ चांदनी, चूड़ चांदनी चोटी भी है जिसकी ऊंचाई कितनी है, ग्यारह हजार नौ सौ बयासी फुट। इसकी ऊंचाई के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, इसकी ऊंचाई भी आपको याद रखनी है, ग्यारह हजार नौ सौ बयासी फुट जो है इसकी ऊंचाई है और ये गिरिपार खंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, पूछा गया है कि निम्न में से किस जिले के इतिहास में जातक पहाड़ियों का ऐतिहासिक महत्व है? सोलन, सिरमौर, शिमला या फिर बिलासपुर।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू यानी सिरमौर। सिरमौर जिले की बात करें तो सिरमौर जिले के इतिहास में जो है जातक पहाड़ियों का ऐतिहासिक महत्व है। क्यों? क्योंकि यहीं पर जो है वो गोरखा और अंग्रेजों के बीच में जो है एक महत्वपूर्ण लड़ाई लड़ी गई थी। जातक जो है एक पहाड़ी नाम है और ये जातक जो पहाड़ियाँ मेनली सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है और सिरमौर के इतिहास में जातक पहाड़ियों का जो है काफ़ी एक ऐतिहासिक महत्व है। नाहन से 19 किलोमीटर दूर स्थित हैं जातक पहाड़ियाँ, तो आपको ये याद रखना है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में ये पड़ती हैं और सिरमौर जिले के इतिहास में ही इसका इन पहाड़ियों का जातक पहाड़ियों का जो है ऐतिहासिक महत्व है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, इसी से संबंधित है। पूछा गया कि सिरमौर जिले में स्थित जातक किले का निर्माण किसने करवाया था? अब जो जातक किला है वो जातक पहाड़ियों के ऊपर ही बना हुआ है और ये सिरमौर जिले में है, ये आपको याद रखना है। आपको यहाँ पर पूछा गया है कि इस जातक किले का निर्माण जो है वो किसने करवाया था? आ, साहिल वाहन प्रकाश ने, सुबंश प्रकाश ने, जनरल रणजौर सिंह थापा ने या फिर बालक चंद प्रकाश ने? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री, ये आपको ध्यान में रखना है, जनरल रणजौर सिंह थापा इसका right answer. Option number three general Ranjor Singh Thapa ने जो है इस किले का निर्माण करवाया था। और इसके अलावा बात करें तो समुद्र तल से जो जातक पहाड़ी की ऊंचाई भी आपको याद रखनी है, ये भी एग्जाम में पूछी जाती है। तो चौदह सौ उन्यासी यानी फोर्टीन सेवेंटी नाइन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और इस किले का निर्माण जो ये गोरखा जनरल थे रणजौर सिंह थापा, इन्होंने करवाया था। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, पूछा गया जातक खेल निम्न में से किस जाति के लोगों का प्रसिद्ध खेल है? खस का, भोट जाति का, कोली जाति का या फिर कन्नैत का? तो जातक खेल जो ये खेल प्रसिद्ध है, ये जो नाम लिया इन्हीं जातक पहाड़ी से इसका नाम लिया। जातक जो खेल है वो किस जाति के लोगों का प्रसिद्ध खेल है? वो कन्नैतों का, कन्नैतों का प्रसिद्ध जातक खेल जो है इसका नाम जातक पहाड़ियों से ही लिया गया है। और यहाँ पर आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। जातक खेल जो है ये कन्नैतों का प्रसिद्ध खेल है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, पूछा गया कि घग्गर नदी का उद्गम किस जिले से होता है? अब घग्गर नदी आपको पता होगी, घग्गर नदी जो है आपकी यमुना नदी की सहायक नदी भी है। सहायक नदियां जब यमुना नदी की आप पढ़ोगे तो उसमें घग्गर नदी का भी नाम आएगा। और घग्गर नदी का उद्गम जो है वो किस जिले से होता है? वो सिरमौर जिले से होता है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। घग्गर नदी उद्गम जो है इसका सिरमौर जिला है, सिरमौर जिला के लवासा से, ये भी आपको याद रखना है सिरमौर जिले के किस स्थान से, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन जो है आपका इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। सिरमौर जिला के लवासा नामक स्थान से जो है घग्गर नदी का उद्गम होता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूछा गया है तारीख सिरमौर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जेम्स टाड, रणजौर सिंह, मदन सिंह या फिर आप कीरचंद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू यानी रणजौर सिंह। याद रखना है आपको जो पुस्तक है कौन सी, तारीख सिरमौर, तारीख सिरमौर, तारीख सिरमौर के लेखक कौन है? रणजे रणजौर सिंह। इनका पूरा नाम इन्हें कुंवर रणजौर सिंह के नाम से जाना जाता है और सिरमौर के इतिहास में जो है काफ़ी इनका नाम आता है कुंवर रणजौर सिंह का। कुंवर रणजौर सिंह ने जो है तारीख सिरमौर नामक पुस्तक लिखी, जिसमें कि जेम्स टाड की पुस्तक का उदाहरण देते हुए उन्होंने लिखा कि सिरमौर का जो प्राचीन वंश जो था वो यदुवंशी था, यदुवंशी था, जो कि बारहवीं शताब्दी में गिरी नदी में बाढ़ आने के कारण नगर सहित जो है वो नष्ट हो गया। तो इसी प्रकार जो है हिमाचल प्रदेश के इतिहास के बारे में कुंवर रणजौर सिंह ने भी लिखा था तारीख सिरमौर में। तो आपको ये ध्यान में रखना है, तारीख सिरमौर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Kunwar Ranjor Singh. Option number two इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, पूछा गया है कि पंजाब रियासत के पटियाला के इतिहास पर लिखित पुस्तक तारीख पटियाला 1877 में लिखी गई थी, इसके लेखक कौन है? तो तारीख पटियाला फर्स्ट थिंग आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, पंजाब रियासत के पटियाला के इतिहास पर यह पुस्तक लिखित है जो कि 1877 में लिखी गई थी। तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है सैयद मोहम्मद हुसैन। सैयद मोहम्मद हुसैन का आपको नाम याद रखना है, जो पंजाब रियासत के पटियाला के इतिहास पर जो है सैयद मोहम्मद हुसैन द्वारा लिखित पुस्तक तारीख पटियाला अठारह में 1877 में लिखी गई थी। और इस पुस्तक में ये उल्लेख मिलता है कि पटियाला के संस्थापक भी थे जो थे वो जैसलमेर के यदुवंश से थे। इन्होंने जो है इस पुस्तक में सिर्फ जो पटियाला के संस्थापक हैं उनके बारे में लिखा कि वो जो थे वो जैसलमेर के यदुवंश से थे। तो ये आपको ध्यान में रखना है मेनली पुस्तक के बारे में। तारीख पटियाला 1877 में पुस्तक लिखी गई थी, इसके द्वारा सैयद मोहम्मद हुसैन के द्वारा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, पूछा गया कि किस शताब्दी के अंतिम चरण तक सिरमौर में राठौर वंश, जो सिरमौर में राठौर वंश का अंत हो गया था। सिरमौर सिरमौर की बात करें तो सिरमौर में पहले जो है आप राठौर वंश का शासन चलता था, लेकिन बारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण तक, बारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण तक जो है सिरमौर में राठौर वंश का लगभग जो है वो अंत हो गया था। उस समय जो है पौंटा घाटी सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है पौंटा घाटी, तो इसमें स्थित सिरमौरी ताल उनकी राजधानी भी थी। और ये नगर जो है यमुना तथा गिरी नदियों के संगम से कोई 10-12 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में गिरी के दाएँ ओर स्थित था। तो इस प्रकार से ये स्टेटमेंट है, आपको ध्यान में रखना है कि बारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में जो है सिरमौर में राठौड़ वंश का अंत हो गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, पूछा गया है सिरमौर रियासत पर अधिकार करने के पश्चात राजा सुभंश प्रकाश ने अपनी राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी? अब राजा सुभंश प्रकाश की बात करें तो राजा सुभंश प्रकाश का कार्यकाल क्या रहा था? ये रहा था ग्यारह सौ पंचानवे से लेकर ग्यारह सौ निन्यानवे तक, चार वर्ष का इनका जो टोटल कार्यकाल रहा था। और सिरमौर के लेखागारों में प्राप्त सूचियों के अनुसार ये पहले राजा थे और इनका कार्यकाल भी आपको याद रखना है, चार वर्षों का ये टोटल कार्यकाल था ग्यारह सौ पंचानवे से लेकर ग्यारह सौ निन्यानवे तक। और सिरमौर पर अधिकार करने के पश्चात उन्होंने जो है, जो उनकी राजधानी ध्वस्त हो गई थी सिरमौरी ताल, उसके निकट राजवन को जो है अपनी राजधानी बनाया था। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है, उन्होंने राजवन को अपनी राजधानी बनाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, पूछा गया कि निम्न में से किसके द्वारा सन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में नाहन में एक बैंक खोला गया जिसका नाम जो है नाहन नेशनल बैंक रखा गया। निम्न में से किसके द्वारा रखा गया था ये नाहन नेशनल बैंक और किस सॉरी किसके द्वारा जो है ये स्थापित किया गया था? स्थापना जो वर्ष है ये आपको ध्यान में रखना है, 1893 में ये स्थापित किया गया था, एक बैंक खोला गया था नाहन में जिसका नाम जो है नाहन नेशनल बैंक रखा गया था। तो किसके द्वारा ये रखा गया था? राजा सुरेंद्र प्रकाश के द्वारा, राजा शमशेर प्रकाश के द्वारा, राजा विक्रम प्रकाश के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी राजा शमशेर प्रकाश। राजा शमशेर प्रकाश के द्वारा ही अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में नाहन में एक बैंक खोला गया था जिसका नाम जो है नाहन नेशनल बैंक रखा गया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन, पूछा गया कि अंग्रेज सरकार ने राजा सुरेंद्र विक्रम प्रकाश की कार्यों तथा सहयोग के लिए के सी एस I की उपाधि से सम्मानित किया था। किस वर्ष, सॉरी क्वेश्चन आपको यहाँ पर ध्यान से पढ़ना है कि अंग्रेज सरकार ने किस वर्ष जो है राजा सुरेंद्र विक्रम प्रकाश के कार्यों तथा सहयोग के लिए के सी एस I की उपाधि से सम्मानित किया था? अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ एक या फिर उन्नीस सौ तीन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी उन्नीस सौ एक में। सन 1901 में जो है तारीख भी आपको यहाँ पर याद रखनी है, 9 नवंबर 1901 को जो है राजा सुरेंद्र विक्रम प्रकाश को जो है अंग्रेजों द्वारा के सी एस I की उपाधि से सम्मानित किया गया था। किस लिए? क्योंकि उन्होंने जो है काफ़ी का अच्छे कार्य किए थे और अंग्रेज़ों का सहयोग किया था। और राजा सुरेंद्र विक्रम प्रकाश की बात करें तो सन उन्नीस सौ सॉरी सन अट्ठारह सौ अंठानवे से लेकर 1911 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा था।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पूछा गया कि राजा करम प्रकाश द्वारा नाहन नगर किस वर्ष बसाया गया था? फर्स्ट थिंग आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि जो नाहन नगर था वो किसके द्वारा बसाया गया था? राजा करम प्रकाश के द्वारा। और किस वर्ष ये बसाया गया था? 1816 में, 1818 में, 1820 में या फिर 1821 ईस्वी में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, 1821 ईस्वी में जो है राजा करम प्रकाश द्वारा जो है नाहन नगर जो है वो बसाया गया था। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पूछा गया कि अर्की में चित्रकला का प्रारंभ किस राजा के समय में हुआ था? सभाचंद, पृथ्वीचंद, मेहरचंद या फिर भूपचंद? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, सभाचंद। ये आपको याद रखना है, सभाचंद जो थे वो इनके शासनकाल में अर्की में चित्रकला का प्रारंभ हुआ था। और राजा सभाचंद की बात करें तो राजा जो सभाचंद थे इन्होंने अपनी पुरानी राजधानी को छोड़कर सोलह ईस्वी में अर्की को बसाया और इसे अपनी राजधानी बनाया था। और ये राणा जो थे, ये सॉरी ये सभाचंद जो थे वो राणा थे। जो आपकी ये सोलन सोलन डिस्ट्रिक्ट की बात की जा रही है, सोलन डिस्ट्रिक्ट की बागल ठकुराई की, बागल अर्की के नाम से भी इसे जाना जाता है, अर्की ठकुराई या बागल ठकुराई, तो इसके राणा थे क्योंकि इस पर जो शासन करते थे उन्हें राणा के नाम से जाना जाता था। और सभाचंद जो थे वो राणा थे यहाँ के, 1640 से 1670 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा था और ये कला प्रेमी थे। उन्होंने जो है वहाँ पर अपने लिए काफ़ी सुंदर महल बनाए। इसके साथ ही अर्की में चित्रकला का प्रारंभ हुआ था। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है, आपको ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पूछा गया कि निम्न में से किसके समय में बागल के राणाओं ने अपने नाम के साथ चंद के स्थान पर सिंह जोड़ना आरंभ किया? तो ये भी बागल रियासत की, सॉरी बागल ठकुराई की बात की जा रही है। तो बागल ठकुराई आपको बताना है कि बागल ठकुराई के राणाओं ने, ने जो है अपने नाम के साथ चंद के स्थान पर सिंह जोड़ना आरंभ किया था। ये किसके समय में हुआ था? महानचंद, जगत सिंह, रामशरण सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू, जगत सिंह के समय। जगत सिंह का कार्यकाल आपको ध्यान में रखना है, सतारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी तक जो है इन्होंने बाघल पर शासन किया था और इनके समय में ही बाघल के राणाओं ने अपने नाम के साथ चंद के स्थान पर सिंह जोड़ना आरंभ किया था। और जगत सिंह के समय जो है यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन आप देख सकते हो महानचंद। तो महानचंद आपको ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, जगत सिंह के समय जो थे वो महानचंद कहलूर बिलासपुर के राजा थे। और रामशरण सिंह जो ऑप्शन नंबर थ्री आपका रामशरण सिंह वो हिंदूर के राजा हुआ करते थे। तो आपको ये सभी डिटेल्स इसके बारे में भी ध्यान में रखनी है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू है, जगत सिंह के समय में ही बागल के राणाओं ने अपने राम के साथ चंद के स्थान पर जो है सिंह जोड़ना आरंभ किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पूछा गया कि बघाट बारह ठकुराइयों में से एक प्रमुख ठकुराई थी, इसकी इसकी स्थापना किसने की थी? रघुनाथ पाल ने, राणा नारायण पाल ने, बसंत पाल ने या फिर राणा महेंद्र सिंह ने? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका option number three, Basant Pal. Baghat जो थी, बघाट ठकुराई, ये बारह ठकुराइयाँ जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित थी, बारह ठकुराइयाँ, तो उनमें से एक प्रमुख ठकुराई थी। ये ठकुराई जो थी ये पिंजौर से उत्तर में गिरी की एक सहायक नदी अश्वनी और सतलुज की सहायक नदी गंबर के जल संगम पर स्थित थी। बघाट की स्थापना जो है दक्षिण के धन धरनगिरी से आए एक पनवार या फिर आपके परमार, पनवार या पनवार कहा जाता है इन्हें, तो परमार वंशीय राजपूत बसंत पाल ने की थी। तो ये सभी डिटेल्स आपको इसके बारे में भी ध्यान में रखनी है। और वन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो ये बसंत पाल थे, बसंत पाल को किस नाम से, अन्य किस नाम से जाना जाता है? इन्हें जो है हरिचंद पाल के नाम से भी जाना जाता है। बसंत पाल एक साहसी पुरुष थे और इनका नाम जो है हरिचंद पाल भी इतिहास में देखने को मिलता है। तो ये भी आपको इसके बारे में ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पूछा गया कि सोलन के राजा राजेंद्र सिंह हिमाचल गृह रक्षक दल के संस्थापक थे, वह कितने वर्षों तक इसके कमांडर जनरल रहे हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसे नोट कीजिएगा और इसके बारे में जो भी आपको मैं डिटेल बताऊंगा उसको भी आपको ध्यान में रखना है। सोलन के राजा थे राजा राजेंद्र सिंह, 1945 से 1948 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा था। और ये जो थे हिमाचल गृह रक्षक दल, हिमाचल होमगार्ड के संस्थापक थे और कुल जो है 20 वर्षों तक जो है इसके कमांडर जनरल रहे हैं। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। इसके अलावा आपको जो याद रखना है वो ये याद रखना है कि ये जो राजा राजेंद्र सिंह थे वो दो बार प्रांतीय परिषद और एक बार विधानसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सतासठ तक ये विधानसभा के सदस्य रहे थे और यही जो थे हिमाचल होमगार्ड्स के संस्थापक थे और बीस वर्षों तक इसके कमांडर जनरल रहे थे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पूछा गया कि बघाट के राजा दुर्गा सिंह आखिरी राजा थे जिन्हें राजा की उपाधि से अलंकृत किया गया था, उन्हें किस वर्ष ये उपाधि दी गई थी? अब बघाट के राजा दुर्गा सिंह जो थे वो एक ऐसे राजा, आखिरी राजा थे जिन्हें कि राजा की उपाधि से अलंकृत किया गया था। और ये किस वर्ष हुआ था, ये किस वर्ष जो है इन्हें राजा की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो ये किया गया था 1928 में। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। सन 1928 में इन्हें राजा की उपाधि से अलंकृत किया गया था। और इसके अलावा 1924 से लेकर 1933 तक जो है Durga Singh chamber of princes में शिमला की पहाड़ी रियासतों के प्रतिनिधि भी रहे थे। तो ये भी आपको इसके बारे में ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, पूछा गया कि कुनिहार की परंपरा के अनुसार कुनिहार ठकुराई का संस्थापक कौन था। अब हम बात कर रहे हैं कुनिहार ठकुराई की। तो कुनिहार ठकुराई जो है शिमला से थोड़ी दूर पश्चिम की ओर स्थित है और शिमला से लगभग 35 किलोमीटर पश्चिम में स्थित इसका कुल क्षेत्रफल 15 वर्ग किलोमीटर था। कुनिहार की परंपरा के अनुसार जो है इस ठकुराई का संस्थापक कौन था? वो था अभोज देव। बारहवीं शताब्दी के मध्य में जम्मू के अखनूर क्षेत्र के एक छोटे से राज्य से आए थे ये राजा अभोज देव और इन्होंने ही ठकुराई, ये जो कुनिहार ठकुराई है इसकी स्थापना की थी। वह कुनिहार की परंपरा के अनुसार ऐसा माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पूछा गया कि किस वर्ष कुठार ठकुराई को बघाट के साथ मिलाकर महासू जिले का हिस्सा बनाया गया था। अब कुठार ठकुराई की बात करते हैं यहाँ पर हम। कुठार ठकुराई जो है किस वर्ष इसे बघाट के साथ मिलाकर महासू जिले का हिस्सा बनाया गया था? तो ये बनाया गया था सन उन्नीस सॉरी अठारह सौ अड़तालीस में। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। सन उन्नीस अठारह सौ अड़तालीस में जो है कुठार ठकुराई को बघाट के साथ मिलाकर महासू जिले का हिस्सा बनाया गया था और इसके पश्चात 1972 उन्नीस सौ बहत्तर में इसे सोलन जिले के रूप में संगठित कर दिया गया था। तो ये भी आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पूछा गया है कि हिमाचल के मध्योत्तर खंड में ऊंची चोटियों के बीच प्रसिद्ध श्रीखंड महादेव स्थित है, इसकी कुल ऊंचाई कितनी है? ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। लास्ट वीडियो में हमने ये क्वेश्चन डिस्कस कर लिया है तो इसका आंसर आपको पता होगा। यदि आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। आपको बताना है कि श्रीखंड महादेव की जो है कुल ऊंचाई, समुद्र तल से कुल ऊंचाई कितनी है। आपके ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिए हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था 1913 में पंजाब के किस लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मंडी के राजा जोगेंद्र सेन को गद्दी पर बिठाया था? तो ये बिठाया था लुइस डेन ने। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। 1913 में जो है पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर लुइस डेन थे और उन्होंने ही मंडी के राजा जोगेंद्र सेन को गद्दी पर बिठाया था। तो ये थे हमारे आज के कुछ most important questions. I hope आपके लिए वीडियो बेनिफिशियल होगी। आपके एग्जाम्स जो है काफ़ी जल्द ही कंडक्ट करवाए जाएंगे। Himachal Pradesh staff selection commission में जो भी वेरियस पोस्ट्स के रिगार्डिंग एग्जाम फिल हुए थे उनकी एग्जाम डेट्स आ चुकी हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है, नोटिफिकेशन नहीं देखी है तो आप ऑफिशियल साइट पर जाके उसे देख सकते हो और जो है आप एग्ज़ाम से पंद्रह दिन पहले अपना एडमिट कार्ड वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और उन सभी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन के लिए, बेटर प्रिपरेशन के लिए एज अ रिवीजन आप हिमाचल प्रदेश वंडरलैंड एमसीक्यूज़ की सीरीज़ को कंप्लीट देख सकते हो। ये पार्ट 69 था, 68 वीडियोस हम डिस्कस कर चुके हैं, 2000 प्लस क्वेश्चंस जो है हम डिस्कस कर चुके हैं हिमाचल वंडरलैंड जीके से। और इसी के साथ हिमाचल प्रदेश की जो वेरियस स्कीम्स हैं, योजनाएँ हैं जो कि बजट में प्रस्तुत की गई थी, साथ ही में जो पहले से कार्य कर रही थी उसके ऊपर भी काफ़ी सारी वीडियोस नॉलेज द ambition पर अवेलेबल है। आप वीडियो सेक्शन ज़रूर विजिट कीजिएगा, प्लेलिस्ट सेक्शन आप ज़रूर विजिट कीजिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। और इसी के साथ आप नॉलेज द ambition के वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हो। लिंक आपके सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.